साथ जिला कार्यक्रम अधिकारी अभद्र व्यवहार किया, फिर सेंदूर सिनोरा माला वाला रखा था शादी के नेचर से।
हाँ। हाँ।
बार बार घटियाई काम करता है, बुलाता है कि तुम लोग शाम को पाँच बजे रूम मेरे रूम पे आओ।
शादी नहीं हुआ था कि आपसे शादी करना चाहता था?
नहीं नहीं शादी हुआ है सर उसका।
फिर भी आपसे शादी करना चाहता था।
जी जी उसके साथ हम गलत संबंध नहीं बनाए।
हाँ।
तो मान लीजिए कह रहा है कि मेरा जब तक मेरा वाली मीरा नहीं करेगी तब तक हम नहीं कुछ कर पाएँगे उसका। तो मान लीजिए जब ये माला वाला सेंदूर उंदूर रखा था, पूरा सेंदूर वहाँ छिटा गया था।
हाँ।
जब जहाँ मतलब मेरे सर पे डालना तब तक हम किसी तरह से मतलब बीच बचाव करके
अभी हमारे साथ एक महिला मौजूद है और इस महिला के साथ क्या कुछ हुआ है आइए इन्हीं से जानते हैं। आखिर ऐसी ऐसी घटना जो है यूपी में लगातार बढ़ते जा रही है और आम बात हो गई है। ये महिला जो है आंगनबाड़ी सेविका है और ये गई थी ऑफिस पदाधिकारी से मिलने, तो इनके साथ आखिर क्या कुछ हुआ है? क्या नाम है आपका?
मीरा कुशवाहा।
क्या कुछ हुआ है आपके साथ?
मेरे साथ सोलह जुलाई 2022 से घटना घटता आ रहा है।
हाँ।
जिला कार्यक्रम अधिकारी के कार्यालय में बुलाने पे हम गए थे वहाँ पे।
हाँ।
मेरे साथ जिला कार्यक्रम अधिकारी अभद्र व्यवहार किया, फिर सेंदूर सिनोरा माला वाला रखा था शादी के नेचर से।
हाँ। हाँ।
बार बार घटियाई काम करता है, बुलाता है कि तुम लोग शाम को पाँच बजे रूम मेरे रूम पे आओ।
हाँ।
सर इसी को लेकर बवाल हुआ था अट्ठाईस तो।
अच्छा, आपके ही पदाधिकारी आंगनबाड़ी सेविका हैं आप?
जी। नहीं, आंगनबाड़ी कर करती हैं हम।
कार्यकर्त्री हैं।
जी।
कहाँ घर हुआ?
हथिया।
तो क्या कुछ प्रशासन की तरफ से बोला गया है?
कभी तहरीर दिए वहाँ रविंद्र नगर थाने पे।
हाँ।
यसो महोदय यही कहे हैं कि जांच करेंगे, अगर जांच में मतलब सही पाएगा तो मुकदमा लिखा जाएगा, और चाहे ऊंचे कोई हमारे ऊंचे अधिकारी आदेश कर देंगे तो हम मुकदमा लिख देंगे।
हाँ। हाँ।
तो अट्ठाईस तारीख से ही अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं कि मतलब अ, कोई जांच हुआ कि नहीं हुआ। दो तारीख को अब हम जाएंगे, पता करेंगे कि जांच मतलब क्या हुआ है क्या नहीं।
हाँ। अच्छा, तो क्यों आपसे शादी करना चाहते थे वो पदाधिकारी?
सर बहुत गंदा नेचर का है, जहाँ भी जिस भी ब्लाक में रहा है तीस भी ब्लाक में मतलब घटिया ही काम करता रहता है।
हाँ। हाँ।
हम ही एक सर यहाँ पीड़ित नहीं है।
हम्म।
यहाँ मतलब चौदह परियोजना में चौदह परियोजना में मतलब सारे आंगनबाड़ियों के साथ शोषण करता है।
वो
मानदेय रोकना, जो शारीरिक संबंध बना लिया उसका कुछ नहीं रोकता है, जो नहीं बनाया उसको प्रताड़ित करता है सर।
हाँ। हाँ। तो उसका शादी नहीं हुआ था कि आपसे शादी करना चाहता था?
नहीं नहीं शादी हुआ है सर उसका।
फिर भी आपसे शादी करना चाहता था।
जी जी उसके साथ हम गलत संबंध नहीं बनाए।
हाँ।
तो मान लीजिए कह रहा है कि मेरा जब तक मेरा वाली मीरा नहीं करेगी तब तक हम नहीं कुछ कर पाएंगे उसका। तो मान लीजिए जब ये माला वाला सेंदूर उंदूर रखा था, पूरा सेंदूर वहाँ छिटा गया था।
हाँ।
जब जहाँ मतलब मेरे सर पे डालना तब तक हम किसी तरह से मतलब बीच बचाव करके निकले। सी डी ओ मैडम के वहाँ गार्ड थी लोग, गार्ड लोग जुटी थी लोग, तब जाके हम बचे।
हाँ। हाँ।
हम्म।
प्रशासन की तरफ से अभी तक कुछ नहीं हुआ।
अभी तक कुछ नहीं हुआ है।
देखिए, योगी जी कहते हैं कि यूपी में महिला सुरक्षित है, लेकिन देखिए एक महिला का हाल जाती है उस पदाधिकारी के पास तो इनसे शादी करने के नियत से सिंदूर लाता है, फिर ये अपना बच बचाव करके वहाँ से भागती है, लेकिन प्रशासन, पुलिस प्रशासन अभी तक मौन है क्योंकि एक महिला है। अच्छा, योगी जी से क्या कहना चाहिएगा?
सर हम योगी जी सरकार से यही कहना चाहते हैं कि मतलब वो महिलाओं को न्याय दे रहा है तो मुझे भी न्याय दे।
हाँ।
देखिए काफ़ी ज़्यादा भावुक हो गई है ये महिला और इनके साथ वो शादी करना चाहता था और ये गई अपना मानदेय जो है वो लिखवाने के लिए, प्रोसेस अप्रूव कराने के लिए, तो इनसे शादी करने के नियत से इन पे माला लाया, सिंदूर लाया और ये महिला नहीं की तो इनका मानदेय जो है रोका हुआ है अभी तक।
जी छः महीना का मानदेय रुका हुआ है छः महीना से खाद्यान्न रुका हुआ है।
हाँ हाँ, दोनों रोका हुआ है।
हाँ दोनों रुका हुआ है।
कहाँ से खर्चा चलता है अभी?
सर कहाँ से खर्चा चलेगा? इतने मान लीजिए मायके में भाई लोगों से मांग के खाते हैं रहते हैं।
हाँ हाँ, इतना जर्जर स्थिति हो चुका है लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुआ है।
कुछ नहीं कुछ नहीं। पिछले वाले डीएम साहब थे सर तो सुनते सुनने थे मेरी बात को।
हाँ। हाँ।
इसको बुला के डांटे थे डांटने के बावजूद मतलब मुझे मानदेय और खाद्यान्न नहीं दिया फिर भी मेरा सेंटर जांच किया जांच करके कह रहा था कि तुम वहाँ काम नहीं करती हो।
हाँ।
सर हम काम हमेशा करते हैं वहाँ पे।
हाँ। देखिए जो बड़े लोग होते हैं उल्टे फंसाने की कोशिश करते हैं और इस महिला का वही हाल है, वो रुपये पर बिका हुआ पुलिस प्रशासन इनको आज तक न्याय नहीं दिला पा रहा है। हम जिला प्रशासन से कहना चाहेंगे कि जो भी दोषी हो उन पे कार्रवाई करें और अगर ये दोषी हो तो इनको पे कार्रवाई करें और अगर वो पदाधिकारी जो है दोषी हैं तो उन पे भी कार्रवाई होना चाहिए। योगी जी से कहना चाहते हैं कि ये महिला कहाँ जाए, अब कहाँ जाए, कहाँ खाए, मायके में रह कर कभी खाती हैं कमाती हैं, वो भी रुका हुआ है अभी छः महीना से इनको सैलरी नहीं मिल रहा है,
हाँ मंदिर नहीं छः महीना हो गया।
मानदेय नहीं मिल रहा है छः महीना से। हाँ, उसके बाद क्या बोला वो पदाधिकारी?
सर जब मतलब अपनी बात हम रखे कि मतलब ये बात है तब तक ये हमला कर दिया।
हाँ। हाँ।
तो मान लीजिए मेरी शादी हो चुकी है तो सर हम दूसरा शादी नहीं न करेंगे।
हाँ।
हम किसी तरह से अपना जान बचा के बाहर निकले सर।
हाँ, उसके बाद क्या बोला?
उसके बाद से कुछ नहीं बोला हम फिर हम माला सिनोरा सिंदूर सब रखे हैं सर हम।
उसका कोई प्रमाण आपके पास है? हाँ।
प्रशासन वहाँ पहुँची एक सौ बारह पे हम मतलब फ़ोन किया वहाँ पहुँची तो मतलब वो सारा सामान हम अभी भी मौजूद में रखे हैं।
हाँ। देखिए इस महिला को न्याय दिलाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आज योगी जी जो है महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, महिला को उत्थान की बात करते हैं, लेकिन ये महिला दर दर भटक रही है और काफ़ी जर्जर हालत हो चुका है। आप लोग देखिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि इस महिला को न्याय मिले, जल्द से जल्द प्रशासन जो है इस पर कार्रवाई करे। देखते रहिए, शेयर करते रहिए, धन्यवाद।